पेज नंबर 152 के ऊपर आप देख सकते हो एंगल नंबर 32। तो एंगल नंबर 32 में बोला गया है कि एक वृत्त बनाओ, ठीक है, आपने एक सर्कल बनाना है, ठीक है। जो दिए हुए वृत्त, ये है दिया हुआ वृत्त ए को बिंदु आर पर, ये है आपका आर पॉइंट, और उसके बाहर दिए बिंदु पी, उसके बाहर ये वाला पॉइंट है पी, ठीक है, उसके बाहर दिए हुए बिंदु पी से गुजरता हुआ वृत्त को स्पर्श करें। मतलब कि आपने एक ऐसा सर्कल लगाना है जो आपके ए सर्कल को भी टच करता हुआ जाए और साइड में आपके पी पॉइंट को भी टच करता हुआ जाए, ठीक है। So let start. Okay, so first of all draw a circle. एक सर्कल आपने ड्रॉ करना है, ठीक है, और इसका नाम है ए सर्कल। इसको नाम देना है आपने ए, ठीक है। और यहाँ पे बोला गया है कि आपने एक पॉइंट लेना है आर, तो ये ले रहे हैं हम यहाँ पे आर पॉइंट, ठीक है। अब आपने क्या करना है, ए और आर को मिलाना है। अब आपने ए और आर को डॉटेड मिलाना है, ठीक है, और इसको आगे तक बढ़ा लेना है, ठीक है। ये देखो हमने ए और आर को डॉटेड मिला लिया है और इसको हम आगे तक बढ़ा लेते हैं ऐसे, ठीक है। अब यहाँ पे एक और पॉइंट बोला गया है पॉइंट पी, तो पॉइंट पी हम यहाँ जैसे ले लेते हैं, ठीक है। ये आ गया हमारा पॉइंट पी, आप अपनी मर्जी से कहीं पर भी ले सकते हो। अब आपने क्या करना है कि ये जो आपका आर पॉइंट है, आर और पी को दोबारा आपने डॉटेड मिलाना है, ठीक है। ऐसे आपने इसको डॉटेड मिला देना है आर और पी पॉइंट को, ठीक है। और अब आपने आर और पी पॉइंट का बाइसेक्ट करना है, ठीक है। तो बाइसेक्ट कैसे करते हैं आपको पता है इसका formula, open your compass more than half line. तो आपने आर और पी लाइन से के हाफ से थोड़ी सी ज़्यादा कंपास ओपन करनी है, ठीक है, and start to draw an arc like this. तो यहाँ पे हमने आर और पी लाइन के हाफ से ज़्यादा कंपास ओपन की है, ठीक है, और एक आर्क लगाई है आर पॉइंट से। अब सेम उतनी ही कंपास ओपन करके हम जो है पी पॉइंट से आर्क लगा रहे हैं, ठीक है। तो ये आ जाएंगे हमारे पास दो पॉइंट। अब इनको हम मिला देंगे, जो आर और पी पॉइंट को, सॉरी are और पी लाइन को ओ पॉइंट के ऊपर कट करेगा। ये आ गई डॉटेड लाइन जो आर और पी पॉइंट को पॉइंट ओ के ऊपर कट कर रही है। तो ये आ गया आपका ओ पॉइंट, ठीक है, सॉरी ये है आपका ओ पॉइंट।
अब देखो हमारी ये जो ए और आर वाली लाइन जो थी जो ऊपर की तरफ को जा रही थी, ठीक है, और एक आर और पी वाली बाइसेक्ट वाली लाइन जो है, ये जो लाइन है ये दोनों आपस में ओ पॉइंट के ऊपर कट कर रही हैं, ठीक है। तो ये आ गया आपका पॉइंट ओ, इसको नाम दे दो। अब आपने क्या करना है कि ओ पॉइंट के ऊपर रखनी है कंपास और पी पॉइंट के बराबर ओपन करनी है, ठीक है। ये देखो ओ पॉइंट के ऊपर रखी है कंपास और पी के बराबर ओपन करनी है और एक सर्कल लगाना है। ओ पॉइंट के ऊपर रखी है कंपास और पी के बराबर खोल लो या फिर आर पॉइंट के बराबर ओपन कर लो, ठीक है। और ये सर्कल लगाओ, तो जब आप सर्कल लगाओगे तो ये आपके दोनों ही पॉइंट्स को टच करता हुआ जाएगा, आर पॉइंट को भी और पी को भी। मतलब कि जो ए सर्कल है उसको भी टच करता हुआ जा रहा है, ठीक है, और साइड में ये जो पी पॉइंट है इसको भी टच करता हुआ जा रहा है। अगर तो आपका एंगल ऐसा बन रहा है तो it means आपका एंगल जो है वो बिल्कुल ठीक है, ठीक है। आप देख सकते हो बिल्कुल नीट एंड क्लीन आपका एंगल बनेगा ये, ठीक है। Thank you. Okay, so eighth class students, your next question is question number 33, page number 152. और तो क्वेश्चन नंबर 33 में बोला गया है कि एक वृत्त लगाओ जो दिए वृत्त ए को बिंदु आर पर घेरे और उसके बाहर दिए बिंदु पी से गुजरे। मतलब ये देखो एक सर्कल दिया है, ए सर्कल, ठीक है। तो ये जो है वो दिए हुए वृत्त ए को बिंदु आर पर, साइड में एक आर पॉइंट दिया गया है, यहाँ पर भी टच करता हुआ एक और सर्कल आपने लगाना है और साइड में एक पी पॉइंट दिया है वो उसको भी टच करता हुआ जाए, मतलब आर और पी दोनों को टच करता हुआ जाए, ठीक है। So let us start. Okay, so first of all you have to draw circle, ठीक है। एक सर्कल आपने ड्रॉ करना है और इसका नाम है ए, ए सर्कल नाम है इसका, ठीक है। और साइड में आपने एक पॉइंट लेना है, जैसे कि क्वेश्चन में बोला गया है, आर पॉइंट एक नाम ले, एक पॉइंट लेना है आर, ठीक है, इसका नाम है आर पॉइंट, ठीक है। अब आपने आर और ए को मिलाना है डॉटेड और इसको आगे तक बढ़ा लेना है, ठीक है। ये देखो आर और ए पॉइंट को हम मिला रहे हैं डॉटेड और इनको इसको आगे तक आप कितना भी बढ़ा बढ़ा सकते हो इस लाइन को, क्योंकि मेजरमेंट नहीं दी है, ठीक है। अब यहाँ पे एक और बोला गया है कि एक और पॉइंट आपने लेना है, पॉइंट पी, तो ये ले रहे हूँ मैं, ये आ गया आपका पॉइंट पी, ठीक है, ये आ गया पॉइंट पी। तो अब आपने क्या करना है, आर और पी को ज्वाइंट करना है डॉटेड। ये आ गया आपका आर पॉइंट और ये है पी पॉइंट, ठीक है। इन दोनों को आपने डॉटेड ऐसे मिलाना है लाइन से, ठीक है, अब आपने क्या करना है, आर और पी का बाइसेक्ट करना है और आपको पता है कि बाइसेक्ट करने का फॉर्मूला क्या होता है। हाफ से ज़्यादा आपने कंपास ओपन करनी है and start to draw an arc like this. Same उतनी ही कंपास ओपन करके पी पॉइंट के ऊपर रख के दूसरी आर्क आपने ड्रॉ करनी है। तो ऐसे हमारे पास दो पॉइंट आ जाएंगे। ठीक है, ज़रूरी नहीं कि आपका ये कट यहाँ पे आना चाहिए। ठीक है, ये तो बाई चांस आ गया है क्योंकि कंपास आपने अपनी मर्जी से ओपन करनी है तो ये कहीं पर भी आ सकते हैं दोनों पॉइंट। ठीक है, तो अब आपने इन दोनों पॉइंट्स को मिला लेना है, डॉटेड मिलाना है इसको भी। तो ये देखो, ये जो बाइसेक्ट वाली लाइन आ रही है ये आपकी ए वाली आर और ए वाली लाइन को यहाँ पे कट कर रही है। ठीक है, तो ये आ जाएगा आपका एन पॉइंट। ध्यान से देखना है आपका एन पॉइंट कहाँ पे है, ये है आपका एन पॉइंट। ठीक है, ये आप देख सकते हो नज़दीक से भी, ये है आपका एन पॉइंट ये। ठीक है, अब आपने एन के ऊपर रखनी है कंपास और पी के बराबर ओपन करनी है। ये आप देख सकते हो एन पॉइंट के ऊपर कंपास रखी है और पी पॉइंट के बराबर ओपन की है। ठीक है, तो आपने ऐसे सर्कल लगाना स्टार्ट कर देना है जो आपके एग्जैक्ट जो है वो आर पॉइंट को टच करेगा। ये आप देख सकते हो यहाँ पे। ठीक है, हमारा सर्कल एग्जैक्ट जो है आर पॉइंट को टच कर रहा है, आर और पी दोनों पॉइंट्स को टच कर रहा है, तो it means हमारा एंगल जो है वो बिल्कुल ठीक है, आप देख सकते हो। ठीक है, okay. So eighth class students, our next question is question number 34, page number 153। तो क्वेश्चन नंबर 34 में बोला गया है कि एक वृत्त बनाओ। ठीक है, एक सर्कल आपने बनाना है जो दिए हुए वृत्त ए, ये है आपका दिया हुआ वृत्त ए, ठीक है, ये छोटे वाला सर्कल। तो दिए हुए वृत्त ए को बिंदु आर पर, ये साइड में आर पॉइंट है, और वृत्त के अंदर दिए बिंदु पी पर से गुजरता हुआ, एक ये पॉइंट है पी, तो इसमें से गुजरता हुआ वृत्त को छुए। ठीक है, तो स्टूडेंट्स आपका इस क्वेश्चन में जो सर्कल है, ठीक है, जो आपने सर्कल लेना है तो ये छोटे वाला नहीं बड़े वाला सर्कल लेना है पहले आपने। ठीक है, तो ए जो सर्कल लेना है वो थोड़ा बड़ा लेना। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने फोर सेंटीमीटर डायमीटर लिया है। ठीक है, इतना आप सर्कल बना सकते हो या इससे बड़ा या छोटा भी आप बना सकते हो। ठीक है, सो ड्रॉ अ सर्कल।
ये है आपका ए सर्कल, ठीक है, इसको नाम दे सकते हो आप। ये आ गया आपका सर्कल ए। तो जैसा कि क्वेश्चन में बोला गया है कि आपने दो पॉइंट लेने हैं आर और पी, तो आर पॉइंट हम यहाँ पे ले लेते हैं सर्कल की परिधि के ऊपर, ठीक है, ये आ गया आपका आर पॉइंट। और एक हम यहाँ पे ले लेते हैं बिल्कुल इसके स्ट्रेट यहाँ, जैसे ये आ गया पी पॉइंट, ठीक है, ये तीन पॉइंट आ गए। अब आपने पहले क्या करना है, ए और आर को डॉटेड मिला दो, पॉइंट ए और आर को डॉटेड मिला लिया है, ठीक है। अब उसके बाद आप ए आर और पी पॉइंट को भी मिला दो, ठीक है। अब आपने क्या करना है कि आर और पी का बाइसेक्ट करना है। तो बाइसेक्ट करने के लिए आपको पता है कि क्या फॉर्मूला होता है, हाफ लाइन, हाफ लाइन से ज़्यादा जो है वो कंपास ओपन करके आर्क लगाओ, सेम उतनी ही कंपास ओपन करके पी पॉइंट के ऊपर रखो और दूसरी आर्क लगा दो, ठीक है। तो जहाँ पे ये दोनों आर्क्स जो हैं वो कट हो रही हैं, इसको आपने मिला देना है दोनों को ही, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जब आप आर और पी वाली ये जो मिड लाइन आ रही है, ठीक है, ये आर और ए लाइन को यहाँ पे कट कर रही है, ठीक है। ध्यान से देखना है कहाँ पे, जहाँ पे ये दोनों लाइंस जो है आपस में कट हो रही हैं, एक तो आगे आर और पी पॉइंट वाली जो बाइसेक्ट वाली लाइन आ रही है और एक आ रही है आर और ए वाली लाइन, ठीक है। तो ये दोनों इस पॉइंट के ऊपर कट कर रही हैं। आपने ये वाला कट नहीं देखना है, आपने ये देखना है कि ये वाला कट जो लाइन आ रही है, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपका ओ पॉइंट। अब आपने ओ के ऊपर रखनी है कंपास और पी या आर के बराबर ओपन करनी है और एक सर्कल ड्रॉ करना है। तो ओ पॉइंट के ऊपर कंपास की टिप रखो, ठीक है, और आर के बराबर ओपन कर लो या तो पी के बराबर ओपन कर लो, ठीक है। और एक सर्कल ड्रॉ करो जो आपके आर पॉइंट को टच करता हुआ जाएगा, ठीक है, और पी पॉइंट को भी टच करता हुआ जाएगा। तो आप देख सकते हो अगर आपका ए ये वाला सर्कल जो ओ पॉइंट से लगा है, ठीक है, छोटे वाला सर्कल, ये आपके आर और पी पॉइंट दोनों को टच करता हुआ जा रहा है, तो इट मीन्स आपका एंगल जो है वो बिल्कुल ठीक है, आप देख सकते हो, ठीक है। इस एंगल में आपने पहले बड़े वाला सर्कल लेना है, ठीक है, तब ये वाला एंगल बनेगा। Okay okay, thank you students.